हेलो एवरीवन, तो आज हम लाइव आ चुके हैं और आज आपको जीरो से स्टार्ट करेंगे। तो पहले लाइव को ज्वाइन करिए आप और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइव को ज्वाइन कर लिया आप लोगों ने? चलिए देखते हैं कितने लोगों ने लाइव को ज्वाइन। हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग को मेरी स्क्रीन आ रही होगी। हेलो एवरीवन, आई होप आप लोग को मेरी स्क्रीन आ रही होगी। हेलो एवरीवन, आप लोग को मेरी स्क्रीन आ रही होगी? तो क्या मैं इस वीडियो को स्टार्ट करूं?
तो क्या मैं इस वीडियो को तो इस वीडियो में सबसे पहले हम सीखेंगे कि Marg Software के अंदर प्रोडक्ट कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। या तो चलिए मैं ज़ीरो से स्टार्ट करता हूँ। Marg Software डाउनलोड कराऊंगा। डाउनलोड कराने के बाद से कंपनी क्रिएशन, कंपनी क्रिएशंस के बाद से पूरा कंट्रोल रूम का सेटअप। चलिए इस जर्नी को स्टार्ट करते हैं। मैं सॉफ्टवेयर को क्लोज कर देता हूँ। तो सबसे पहले हमें जाना होता है अपने सिस्टम के ब्राउज़र फाइल में, वेब ब्राउज़र के अंदर, और मार्ग की ऑफिशियल वेबसाइट margcompusoft.com पर जाते हैं। और यहाँ से डाउनलोड सेक्शन में जाते हैं। डाउनलोड पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप अपनी बेसिक इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं, लाइक मोबाइल नंबर और एड्रेस वगैरह, ठीक है। टर्म एंड कंडीशन को रीड भी कर सकते हैं और वहाँ पर चेक करना मैंडेटरी है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। ये हमारा सेटअप फाइल है।
डबल क्लिक करते हैं, यस नो का पॉपअप ओपन होता है। नेक्स्ट करते हैं, आई एक्सेप्ट द एग्रीमेंट, और वो डायरेक्टरी, वो फाइल फोल्डर सेलेक्ट करते हैं जहां पर हमें Marg Software को इंस्टॉल करना है। मैं यहां पर एक फोल्डर सेलेक्ट कर लेता हूं, ई ड्राइव के अंदर मैं वाई टी मार्ग नाम से फोल्डर ले लेता हूं। ओके, अब जो भी मेरा ये प्रोग्राम इंस्टॉल होगा वो आई वाई टी मार्ग वाले फोल्डर में होगा। ठीक है, ओके, नेक्स्ट करते हैं क्रिएट डेस्कटॉप आइकन। अगर आपको शॉर्टकट कीज वहाँ शॉर्टकट क्रिएट करनी है तो क्रिएट डेस्कटॉप आइकन पर क्लिक करते हैं। ओके, और इंस्टॉल पर क्लिक कर देते हैं। फिनिश करते हैं। फिनिश करते ही ये हमारा सॉफ्टवेयर ओपन हो जाता है। चलिए अभी फर्स्ट वीडियो में हम जो है ना, इसमें फर्स्ट स्टार्टअप में हम इसमें फार्मा को लेकर चलेंगे, फिर आगे आगे चल के हर एक ट्रेड की जानकारी देंगे, समझेंगे, सीखेंगे। अब यहाँ पर लिस्ट ऑफ कंपनी की विंडो ओपन होती है। एंटर प्रेस करते हैं। एंटर करने के बाद से ऑप्शन आता है क्रिएट न्यू कंपनी। तो मैं एक कंपनी क्रिएट करता हूँ और जीरो से उसका पूरा सेटअप बताऊंगा आपको कि एक Pharma Software को इंस्टॉल करते हैं मार्ग के तो क्या-क्या हमें बेसिक सेटअप करने होते हैं, चाहे कंट्रोल रूम का सेटअप हो या जो भी हो। तो मैं ए बी सी फार्मा नाम से एक फर्म क्रिएट करता हूँ, एड्रेस दे देता हूँ, mobile number, branch code auto define होता है कंपनी क्रिएट करते हैं तो। यहाँ पर ये कंपनी का एक यूनिक कोड होता है जिसे हम ब्रांच कोड कहते हैं। ठीक है, यहाँ पर बेसिक इंफॉर्मेशन फिल कर देंगे लाइक दिस।
जो भी जीमेल आईडी होगा, स्टेट जो होगा, स्टेट कोड आपको राइट साइड में दिख रहा है, जीरो जीरो स्टेट से लेके जम्मू से लेके आपका लद्दाख तक का। ओके, तो मैं उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश से सेलेक्ट कर रहा हूँ जीरो नाइन। ओके, अब यहाँ पर आपको ट्रेड दिया हुआ है बिजनेस टाइप, बिजनेस टाइप किस बिजनेस टाइप का आप सॉफ्टवेयर क्रिएट कर रहे हैं, कंपनी क्रिएट कर रहे हैं। ओके, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं फार्मा डिस्ट्रीब्यूशन। हम अभी क्योंकि क्या है कि Pharma Wholesale का सेटअप बना रहे हैं, फिर हम रिटेल का बनाएंगे, ग्रोसरी सुपर स्टोर का बनाएंगे, है ना, अलग-अलग मोबाइल स्टोर का बनाएंगे, गारमेंट्स का बनाएंगे। तो फर्स्ट हम क्या करते हैं कि इसमें फार्मा डिस्ट्रीब्यूशन को सेलेक्ट करते हैं। ओके, यहाँ पर आप फार्मा डिस्ट्रीब्यूशन है तो उसमें बैच भी होगा, अगर फार्मा का wholesale business है तो बैच एमआरपी होगा, तो हमें सेकेंडरी सेलेक्ट करनी होती है। अब यहाँ पर जीएसटीएन नंबर, यहाँ डीएल नंबर डाल देते हैं, ट्रक लाइसेंस नंबर जो होता है वो हम डाल देते हैं। इसी तरह हमारा फूड लाइसेंस नंबर हो जाएगा, जुरिडिक्शन डाल देते हैं और एंटर एंटर करते हैं। ये हमारी कंपनी क्रिएट हो रही है। किसी को कोई क्वेश्चन होगा तो आप चैट में कर सकते हैं, मैं इमीडिएट उसका सॉल्यूशन दूंगा। बेसिक से लेके एडवांस तक की क्वेरी अभी आप फार्मा के लिए कर सकते हैं, क्योंकि मैंने फार्मा की कंपनी क्रिएट करी है। किसी को कोई क्वेश्चन होगा तो आप चैट कर सकते हैं। ओके, तो ये कंपनी क्रिएट हो गई है। ओके, सबसे पहले Pharma Software में अपने को क्या करना होता है, कंट्रोल रूम की कुछ बेसिक सेटिंग करनी होती है। Marg Software में कंट्रोल रूम दिया गया है जिसमें आप सॉफ्टवेयर के कुछ मॉड्यूल को ऑफ और ऑन कर सकते हैं, बंद या चालू कर सकते हैं, या फिर उसका कैलकुलेशन फार्मूलेशन जो भी है वो चेंज कर सकते हैं। ओके।
तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक यूज़र आईडी बना लेते हैं। यूज़र आईडी बनाने के लिए आपको सबसे पहले मास्टर के अंदर जाना होता है। मास्टर में देखेंगे कि आपको पासवर्ड एंड पावर मिलेगा, ठीक है। पासवर्ड एंड पावर पे एंटर करेंगे, ऑपरेटर का ऑप्शन मिलेगा। ऑपरेटर में जाएंगे तो यहाँ इंडिकेशन दे रहा है एफ एट फॉर एनेबल। आपको ऑपरेटर क्रिएट करना है, एनेबल करना है, तो आपको सबसे पहला ऑपरेटर बना रहे हैं तो आपको एफ एट की प्रेस करनी है। तो मैं एफ एट की प्रेस कर रहा हूँ और यस करना होता है, ओके। और यहाँ पर मैंने एक यूजर आईडी बना लेता हूँ मार्क, पासवर्ड भी दे देता हूँ मार्क, ओके। एंटर करेंगे, एस्केप करेंगे, ओके, और कंट्रोल यू करते हैं, लॉग आउट हो जाता है और फिर अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डालते हैं। अब यहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछ रहा है तो वो आप एज अ अपना डिटेल डाल सकते हैं, जैसे मैं डाल देता हूँ, ठीक है। चलिए ये यूजर क्रिएट हो गया। ओके, चलिए यूजर क्रिएट हो गया। अब अपने को ना शॉर्टकट, अगर सिल्वर एडिशन है आपका सॉफ्टवेयर तो ये राइट साइड में आपको शॉर्टकट बटन मिलते हैं, आप शॉर्टकट बटन क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको शॉर्टकट बटन क्रिएट करना बता देता हूँ। इसके लिए अपने को मास्टर के अंदर जाना होता है। मास्टर में आपको मिलेगा मार्क सेटअप और मार्क सेटअप के अंदर आपको मिल जाएगा शॉर्टकट बटन। एंटर करेंगे, ये फर्स्ट बोल रहा है क्लिक ऑन शॉर्टकट बटन, जिस बटन को आपको रिप्लेस करनी है वो बटन सेलेक्ट करनी है। तो मैं सबसे पहले वाले पे क्लिक करता हूँ और फिर मैं जाता हूँ ट्रांजेक्शन के अंदर। ट्रांजेक्शन में आ जाता हूँ तो मुझे बिल मिलता है। एंटर करूँगा और यहाँ पर मैं लिख दूंगा सेल बिल। ये बोल रहा है कि उस शॉर्टकट की का नाम बताइए जो आपने सेलेक्ट करी उसको क्या नाम रखना है आपको बटन का। हम्म। फिर मैं यहाँ पर आ जाता हूँ नीचे वाले पर्चे चालान को, पर्चे चालान को चेंज करता हूँ और यहाँ पर मैं आ जाता हूँ मॉडिफाई सेल, ट्रांजैक्शन के अंदर सेल, सेल में मॉडिफाई बिल, तो यहाँ पर लिख देता हूँ सेल मॉडिफाई, ओके। अब आ जाते हैं इसके नीचे और यहाँ पर मैं ले लेता हूँ ट्रांजैक्शन में जाकर के परचेज। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। और यहाँ ले लेता हूँ मैं परचेज मॉडिफाई।
नीचे भी कुछ फील्ड अभी देखने में खाली दिख रही है, तो मैं बिल टैगिंग को हटा करके master, inventory master, item master, अपनी प्रोडक्ट लिस्ट का जो मास्टर बनाते हैं वो अंदर जाकर के मास्टर के अंदर इन्वेंट्री मास्टर में, आइटम मास्टर में होता है। तो मैं क्या करता हूँ कि अभी यहाँ पर आइटम मास्टर सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, चलिए अब यहाँ पर क्लोज बटन प्रेस करेंगे। ये सॉफ्टवेयर दोबारा से हम सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं। ओपन हो रहा है। यहाँ पर क्या करेंगे, यूजर आईडी जो हमने अभी बनाया था मार्क और पासवर्ड भी मार्क। ओके, चलिए तो सबसे पहले हम चलते हैं आइटम मास्टर। प्रोडक्ट कोई क्रिएट करते हैं तो उसके लिए हमें जाना होता है master, inventory master, item master. हम ये शॉर्टकट बटन भी यूज कर सकते हैं। ओके, तो मैं डायरेक्ट जाता हूँ मास्टर के अंदर, मास्टर में इन्वेंट्री मास्टर और आइटम मास्टर, राइट। अभी ये देखिए, ये जो विंडो खुली हुई है ये न्यू प्रोडक्ट की विंडो ओपन हुई है। मैं चाहता हूँ कि नीचे ये ये जो आपका इतना ज़्यादा दिखा रहा है volume discount, discount item, discount free, ये सब ये सब ना आए। तो इसके लिए मास Marg Software के अंदर क्या होता है, कंट्रोल रूम बनाया गया है। कंट्रोल रूम से सारी सेटिंग्स आप चेंज कर सकते हैं। ओके, चलिए उसमें जाने के लिए दो ऑप्शन है, या तो control J U I press करना है या तो मास्टर में जाना है, मार्ग सेटअप और कंट्रोल रूम, और एंटर करते हैं। और सर्च इन ऑल पर एंटर करने के बाद से यहाँ पर लिखते हैं नेसेसरी, एन ई सी ई लिखेंगे, एंटर एंटर करेंगे तो यहाँ पर आएगा item master window, W necessary Y all S limited. तो मैं कर देता हूँ एस लिमिटेड। ओके, एंटर करेंगे, स्केप करेंगे, यस करेंगे। अभी दोबारा समझाते हैं, मास्टर, इन्वेंट्री मास्टर और आइटम मास्टर। एफ टू की प्रेस करा, अभी देखिए कुछ विंडो छोटी हो गई। ओके, चलिए अभी ये प्रोडक्ट का कोड ऑटो जनरेट हो रहा है। हम चाहते हैं कि हम अपना कोड जनरेट करें तो यहाँ टाइप कर सकते हैं, ठीक है। अभी मैं प्रोडक्ट का नाम ले लेता हूँ, ठीक है।
ये प्रोडक्ट का नाम हो गया और ये प्रोडक्ट की पैकिंग हो गई, एक पत्ते में कितनी गोली आती है, ठीक है। यूनिट दे देंगे, एस टी आर पी दे सकते हैं, ओके। कंपनी के ऊपर आएंगे, कंपनी के ऊपर आएंगे, कंपनी को अगर खोलना है तो पे ये अप डाउन की जो होता है, चार एरो होता है, left right up down, okay. तो आप अप की प्रेस करेंगे, आपको इंडिकेशन मिलता है यहाँ पर। इंडिकेशन में क्या दे रखा है कि एफ टू की यूज करना है नया बनाने के लिए, तो नई कंपनी बनानी है। मान लीजिए मैं बना लेता हूँ, मैं कोई भी एक्स वाई जेड कोई फार्मा बना लेता हूँ, किस X Y Z pharma, okay. ये एक्स वाई जेड फार्मा एक कंपनी हो गई। एंटर एंटर करना है, कुछ आपको करने नहीं है बेसिक सॉफ्टवेयर चलाने के लिए। Pharma Wholesale में मैक्सिमम क्या होता है, नाइन्टी परसेंट आज के डेट में कोई सॉल्ट मेंटेन नहीं करता है, ओके। तो अगर सॉल्ट मेंटेन करनी है आपको तो आप यहाँ पर सॉल्ट पर अप की प्रेस करेंगे और एफ टू करके इसका जो भी होगा सॉल्ट, वो सॉल्ट डिफाइन कर देंगे, ओके। मैं नहीं कर रहा हूँ। अब आते हैं एच एस एन के ऊपर। एच एस एन को खोलने के लिए अप की प्रेस करते हैं और एफ टू की प्रेस करते हैं। मान लीजिए इसका H S N S S C code है three zero zero four nine zero और यहाँ पर इसकी जी एस टी मैंने कर दी छः छः और P C S unit. I hope आप लोग को समझ में आ रहा होगा। आप चैट बॉक्स में आपकी जो भी क्वेरीज होंगी आप लिख सकते हैं। एंटर एंटर प्रेस करने हैं, एंटर एंटर करने हैं, एंटर, और सीधे एंटर एंटर करते हुए आ जाएंगे। ये एक प्रोडक्ट बन गया। चलिए प्रोडक्ट बनाना हम सीख गए। अभी हम चलते हैं प्रोडक्ट बनाने के बाद से। अभी हमें क्या करना है कि ओपनिंग स्टॉक फीडिंग करनी है। जो हमारे पास मोनोसेप मैंने प्रोडक्ट बनाया वो हमारी स्टोर यदि पहले से चल रही है, राइट, तो उसका हमें कुछ पुराना स्टॉक होगा, उसको हमें फीड करना होगा। तो उसके लिए हमें जाना होता है मास्टर ओपनिंग बैलेंसेस। एक बार फिर बताऊंगा, master opening balances, right. Opening balances के अंदर आप जाएंगे तो आपको मिलेगा stock openings, okay. Stock opening में जाएंगे, एंटर एंटर करेंगे, एक्सेप्ट कर लेते हैं सीधे सीधे। अभी सिंगल प्रोडक्ट दिख रहा है, ऐसे हमारे पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हो जाएंगे। जैसे मैं एंटर की प्रेस करूंगा, अब ये सबसे पहले पूछेगा बैच, मैंने इसका ना बैच डाल दिया। अब ये पूछ रहा है आपके पास कितनी स्ट्रिप बची हुई है पहले से, मैंने बोला सौ, इसकी M R P one twenty. Trade rate, sale rate क्या होता है फार्मा में या होलसेल डिस्ट्रीब्यूशन में कह लीजिए, तो एमआरपी पे तो बिकेगा नहीं, तो उसका एक रेट होना चाहिए, तो उसको हम लोग बोल देते हैं रेट ए Marg Software के अंदर।
तो मैं रेट ए कर देता हूँ sixty five plus taxes. Okay, expiry मैंने कर दिया बारह दो हज़ार अट्ठाईस। बाकी आप यहाँ पर परचेज रेट अगर आपको पता है, क्योंकि कॉस्टिंग और प्रॉफिट आपका उसी हिसाब से बनेगा, आपका परचेज रेट भी सिक्सटी फाइव हो यदि, है ना, और ये नेट आपको सिक्सटी सेवन में पड़ा हुआ है तो यहाँ पर डाल देंगे, ठीक है, एंटर एंटर कर देंगे। यहाँ पर आपको टैब या एंड की प्रेस करनी हो तो मैं क्या करता हूँ, टैब की प्रेस करता हूँ और एंटर करेंगे, ये आपका सौ स्ट्रिप जो है स्टॉक में आपके आ जाएगा। चलिए हम लोग ने क्या सीखा अभी सॉफ्टवेयर में company creations, item creation, shortcut और यूजर। अभी हम चलते हैं लेजर क्रिएशन की तरफ। लेजर हम दो तीन तरह का होता है, तीन क्या मैक्सिमम होता है, मैं आपको एक एग्जांपल बोला तीन तरह का। जैसे हमारे यूज में क्या आता है, हमारे यूज में हमारा सप्लायर का लेजर आता है जिसे हम परचेजिंग करते हैं, हमारे कस्टमर का लेजर आता है जिसको हम सेल करते हैं, हमारे सेल्समैन का लेजर आता है जो हमारा फील्ड स्टाफ होता है या सेल्स पर्सन होता है, उसका लेजर, उसका टारगेट, उसका अचीवमेंट, हमारे सारे एक्सपेंसेस जो भी अकाउंटिंग के होते हैं एक्सपेंसेस हो गए हैं ना, इनकम, डायरेक्ट इनकम, ये सारी चीज़ें होती है। तो चलिए हम लोग क्या करते हैं, दो लेजर बनाना भी सीखेंगे फिलहाल में। उसके लिए हमें मास्टर में जाना होता है, लेजर मास्टर और लेजर, न्यू लेजर। ओके, तो यहाँ पर मैं सप्लायर का लेजर बनाता हूँ, सन्ड्री क्रेडिटर, एंटर करेंगे। इसमें हमने डाल दिया रामा फार्मा, ये मैं कर देता हूँ लखनऊ, ये इनका स्टेशन हो जाता है, है ना, कि वो पार्टी कहाँ से बिलोंग करती है, है ना। ओके, अब यहाँ पर क्या करेंगे, पूरा detail address, DL, GST, mobile, ये सारी चीजें एक फॉर्म खुली हुई है, हमको फिल कर देनी है। ओके, यहाँ पर उनका डेस्टिनेशन क्या है, कॉन्टैक्ट पर्सन कौन है, ऑनर का नाम, ओके, यहाँ पर मोबाइल नंबर, जो भी मोबाइल नंबर होगा वो मोबाइल नंबर डाल देंगे, ठीक है। डीएल नंबर जो होगा उनका वो डीएल नंबर डाल देंगे। ओके, संडे डेप्टर, और मैं कर देता हूँ सीओ फार्मा, ओके, देवरिया। चलिए सेम प्रोसेस होता है जो हमने क्रेडिटर में यूज किया फॉर्म, वही हमारे डेबिटर में यूज होगा।
सारा एड्रेस फिल कर देंगे, mobile number, GST number, DL number, comma दे करके इक्कीस बी भी इसमें कर देंगे। सेम अगर जीएसटी नंबर उनके पास है तो जीएसटी नंबर डाल देंगे, फूड लाइसेंस है तो वो भी डाल देंगे, नहीं है तो कोई बात नहीं। एंटर एंटर कर देंगे, ये सेव हो गया। अब इन लेजर्स को अपने को देखना है कि मैंने जो लेजर्स बनाए वो है कहाँ। एक तो आप शॉर्टकट की से लेजर अकाउंट में जा सकते हैं, दूसरा आप बुक्स के अंदर जाएंगे और यहाँ पर आपको मिल जाएगा लेजर, ऑल लेजर्स। ओके, अब यहाँ पर मैं देख रहा हूँ शिव। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर जो है शिव फार्मा तो आ रहा है, हो सकता है एक और शिव फार्मा हो, दो चार और शिव फार्मा हो, तो मुझे नीचे स्टेशन देख, एड्रेस देखना पड़ रहा है। मैं चाहता हूं कि जो मैं स्टेशन वाली फील्ड में डालूं तो मुझे यहाँ सेंटर में दिखे, सेंटर में दिखे। ओके, तो मैं क्या करूंगा, आपको करना क्या है, मास्टर में जाना है, मार्क सेटअप के अंदर जाना है, कंट्रोल रूम में जाना है, ठीक है। सर्च इन ऑल में लिखना है स्टेशन, ओके, जाना है कंट्रोल रूम के अंदर और स्टेशन सर्च करना है। और यहाँ पर फर्स्ट वाली फील्ड जो लिखी हुई है स्टेशन फील्ड रिक्वायर्ड, यहाँ पर क्या कर देना है, वाई कर देना है। क्या कर देना है आपको, वाई कर देना है बस। एंटर एंटर करेंगे, एस्केप करके सेव करेंगे। ये फाइल मेंटेनेंस बोलेगा, आपको फाइल मेंटेनेंस रन करा देनी है। ऑलराइट, चलिए ये सॉफ्टवेयर दोबारा से आपका ओपन हो जाएगा। आप जो है हमें चैट बॉक्स में लिख सकते हैं आपकी जो भी क्वेरीज हैं। चलिए अब हम चेक करते हैं, बुक्स के अंदर जाते हैं। बुक्स में आपको लेजर अकाउंट ऑल लेजर मिलेगा। अब मैं यहाँ पे सीयू डालता हूँ, कुछ नहीं आ रहा है। यहीं पर मैं क्या करूँगा, लेजर मॉडिफाई के लिए एफ थ्री की प्रेस करूँगा, मॉडिफाई करके और एंटर एंटर करके सेव करूँगा। देखिए शिव फार्मा देवरिया आ गया। ओके, ऐसे हमने करा था, एक सप्लायर भी बनाया था, वो भी कर लेंगे। चलिए अभी क्या करते हैं कि हम चलते हैं परचेज एंट्री की तरफ। ओके, तो उसके लिए हमें जाना होता है परचेज एंट्री के लिए, ट्रांजैक्शन के अंदर परचेज का एक ऑप्शन है, ठीक है, ट्रांजैक्शन के अंदर परचेज, या फिर हमने जो शॉर्टकट बटन बना रखी थी ना वहाँ भी जा सकते हैं। तो मैं जाता हूँ ट्रांजैक्शन के अंदर परचेज के अंदर, परचेज में आपको मिल जाएगा बिल। ओके, चलिए अभी यहाँ पर हमें डेट डिफाइन करनी है। यहाँ पर हमें जो है डेट डिफाइन करनी है कि किस डेट में हम रिसीव कर रहे हैं। एंटर करेंगे, एंटर करते हमने एक सप्लायर बनाया था रामा फार्मा। ओके, यहाँ पर इनका इनवॉइस नंबर फिट करते, जो पार्टी का इनवॉइस नंबर होता है। ये डीटी का मतलब होता है इनवॉइस डेट, जिस डेट पे बिलिंग हुई है। मान लीजिए सपोज करिए कि 25 के जगह 24/8 में आपकी बिलिंग हुई हो, तो आप यहाँ पर क्या डालेंगे, 24/8/2023। ओके, एंटर करेंगे, ठीक है। अब हम जो प्रोडक्ट हमने बना रखा है वो प्रोडक्ट लिस्ट आ जाएगी। यहाँ पर जितने प्रोडक्ट होंगे, अगर हमें नया कोई प्रोडक्ट बनाना है यहीं पर F2 की प्रेस कर दीजिए सर, और यहाँ पर प्रोडक्ट का डिटेल डाल दीजिए। अभी मैं एंटर करता हूँ, ठीक है, मेरे पास अवेलेबल बैच है B one three one two four hundred strip stock में, जो कि मैंने ओपनिंग डाल रखी है। ओके, अब मैं यहाँ पर बैच डाल रहा हूँ बी वन टू थ्री, ये एक्सपायरी डाल दी मैंने। अब लो सर, ये पहले से ही एमआरपी आ रहा है। मैं चाहता हूँ कि एमआरपी जो है ना मेरे से नीचे ही पूछ ले, यहाँ पूछ ले, बैच के बाद मुझे ना एमआरपी डालने का ऑप्शन आ जाए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अगेन जाना है, बैक जाता हूँ मैं शुरू से, मास्टर मार्क सेटअप्स और कंट्रोल रूम, और यहाँ पर सर्च करना है आस्क एमआरपी। पॉइंट्स नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होगा। आप जीरो लेवल से चल रहे हैं अभी, एक एक स्टेप, थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक एक स्टेप आपको बताऊंगा मैं। तो अभी कहाँ जाना है, आस्क एमआरपी के अंदर, और एक्सेप्ट कर लेनी है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट वाली विंडो आपको मिलेगी ask MRP on receive always. तो अभी आपको क्या करना है, देखिए अभी आपको एम कर देना है, एम करके स्केप करके सेव कर देना है। चलिए सर, अभी हम चलते हैं ट्रांजैक्शन परचेज बिल, और सेम प्रोसेस जहां तक गए थे, डेट हो गया, रामा हो गया, और जो इनवॉइस नंबर डालनी है, जो डेट डालनी है, और सेम प्रोडक्ट हम लेते हैं और एमआरपी ले लेते हैं, सॉरी बैच लेते हैं, एक्सपायरी लेते हैं। देन अपने को देखिए एमआरपी चेंज का ऑप्शन विंडो आ गया यहाँ पर नीचे, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, 130 की एमआरपी की ये प्रोडक्ट आ गई हमारे पास। अभी देखिए सर एक प्रॉब्लम और सामने आ रही है अपने, है ना, कि 100 तो डाल दिया, 100 10 एक की डील आई है, तो अब 10 एक की डील यहाँ पर 10 और प्लस करूंगा तो नहीं काम कर रहा है, ठीक है। तो अपने को क्या करना है, फिर से वापस जाना है कंट्रोल रूम के अंदर, ठीक है। तो मैं जाता हूँ, बैक जाता हूँ, master mark setup control room, ठीक है।
तो यहाँ पर सर्च करना है आपको फ्री डील, ठीक है। फर्स्ट वाली विंडो आएगी free deal from master batch and, है ना, मैनुअल। तो अपने को क्या करना है, ये वाले विंडो करनी है, आई वाले विंडो को करना है सेलेक्ट और स्केप स्केप करके यस कर देना। चलिए सर अभी चलते हैं हम परचेज के अंदर। इतना तो आपको समझ में आ गया होगा तो इसको मैं रिपीट नहीं करूंगा। अब मैं सेम प्रोडक्ट ले लेता हूँ, बैच ले लिया मैंने, एक्सपायरी को ले लेता हूँ, एमआरपी ले ली। अब लो सर यहाँ पर दस प्लस वन, टेन प्लस वन। अभी देखिए इसमें तीन तरह से हम काम कर सकते हैं। ये तो दस पर एक डील हमें फ्री आई है, है ना, डील आई है। अगर हमें दस पे ना सौ पे दस फ्री आई होती तो यहाँ पे दस क्वांटिटी कर सकते हैं हम, है ना। या हमको अगर यहाँ पर आगे भी हमने स्कीम डिस्काउंट का ऑप्शन दे रखा है, लेकिन आप चाहते हैं यहीं पर परसेंटेज कर दे तो दस परसेंट वो भी लेस कर लेगा। तो टेन प्लस वन की डील ले ली मैंने। अब लो सर ये पैंसठ था, रेट बढ़ गया, ये ट्रेड हमें पड़ गया है सिक्सटी सेवन, ओके, और डिस्काउंट अपने को आ गया बारह परसेंट का, ठीक है सर। आगे बढ़ते हैं। अब लो सर ये अपने को यहाँ पर नेट जो है ना ये बिफोर जीएसटी कैलकुलेट कर रहा है, ठीक है। मैं देखना चाहूंगा तो उसके लिए मुझे जाना होगा कंट्रोल जे यू आई कर सकते हैं आप, एक बार लॉजिक समझ लीजिए। कंट्रोल रूम में जाने के लिए कंट्रोल के साथ जे प्रेस करेंगे, फिर छोड़ देंगे कीबोर्ड को, यू आई प्रेस करेंगे और अपने को जाना है जीएसटी सेटअप के अंदर, एंटर एंटर करेंगे तो यहाँ पर लो सर यहाँ पर ये लिखा हुआ सिक्स नंबर कॉलम को देखेंगे, इफ वाई एन जी, ठीक है ना, इन जीएसटी क्रेडिट परचेज, है ना, इसमें दे रहा है कि input cost plus input GST लेके आपको करने हैं। मैंने बोला यस, वो मेरा नेट जो मेरी लैंडिंग होगी वो दोनों को मर्ज करके मुझे चाहिए, ठीक है, जीएसटी को भी और हमारी जो डिस्काउंट के बाद से जो प्रोडक्ट की वैल्यू बन रही है। तो सर अभी तिरपन आ रहा है। अब दोबारा समझाते हैं सेम प्रोडक्ट को, तो देखिए साठ रुपये तीन पैसे आ गया है ना, ये हमारी नेट लैंडिंग है साठ रुपये तीन पैसे की, ठीक है, क्लियर है। चलिए अभी क्या करेंगे, एमआरपी हो गई है ना। अब ये वाली विंडो बड़े काम की से है। यहाँ पर अभी देखिए कुछ विंडो मैं ओपन भी करके आपको दिखाऊंगा। जैसे कि अब आपको डील तो आ गई, आपने यहाँ पर टेन प्लस वन डील भी डाल दिया है ना। आप चाहते हैं कि आपको डिस्काउंट भी डालने का, स्कीम डिस्क डील है ये, आपको डिस्काउंट भी डालने का, जो आपको बारह परसेंट का डिस्काउंट आया है, है ना, वो डिस्काउंट को आप आगे ऑटो फिट कर दे कि बैच के अंदर पिक कर ले। तो इसके लिए अगेन आपको कंट्रोल रूम में जाना है। कंट्रोल रूम में जाने के बाद से आपको आपको बैच डिस्काउंट सर्च करना है। क्या सर्च करना है? बैच डिस्काउंट, और एक्सेप्ट कर लेना। ये लो सर, ये आ गई पहले वाली batch wise discount in percentage. आपने बोला यस, अभी देखिए स्केप करके यस कर देंगे और दोबारा से हम इसी विंडो के अंदर जाते हैं तो लो सर अभी देखिए ये परचेज डिस्काउंट अपने को बारह परसेंट की आई है, यहाँ पर दिखा रहा है परचेज डिस्काउंट ये, ठीक है। अब स्कीम अपने को आई है टेन प्लस वन की, मैं आगे टेन प्लस वन देना चाहता हूँ। अब ये बोल रहा है कि बारह परसेंट आपको डिस्काउंट है, आप कितना देना चाहते हैं? मैंने बोला छः, एंटर कर दिया। एमआरपी अगर अभी तक रेट ट्रेड अगर अपने को बदलना है कुछ भी तो ट्रेड यहाँ पर हम बदल सकते हैं, नहीं तो जो ट्रेड चल रहा है उसको हम चलने देंगे, है ना। आगे बढ़ेंगे, एंटर एंटर करेंगे। अब लो सर ये आ गया छह हजार तीन रुपये बीस पैसे। अगर इस बिल को अपने को सेव करना, अगला आइटम लेना है तो एफ टू करके न्यू प्रोडक्ट बना लेंगे। अब मान लीजिए आपको इस बिल को सेव करनी है, है ना, सेव करनी है, टैब की प्रेस कर सकते हैं, कंट्रोल डब्ल्यू या फिर एंड की, टैब कंट्रोल डब्ल्यू या फिर एंड। एक बार और समझ लीजिए, बिल को सेव करने के लिए चाहे परचेज का हो सेल का हो, है ना, सेल रिटर्न हो, है ना, इसको सेव करने के लिए कंट्रोल डब्ल्यू या फिर टैब या फिर एंड। मैं टैब की प्रेस करता हूँ, ये आ रहा है कि सर आपने ना शिफ्ट डील, इसका मतलब होता है कि जो डील आई है वो क्या मेरी शिफ्ट हो गई है सेल में, है ना, वो दिखा रहा है। इसके लिए ग्रीन दिखा रहा है। मैं चाहता हूँ ये विंडो आए ही ना, तो इसके लिए अगेन कंट्रोल रूम में जाना है और यहाँ पर सर्च करना है शिफ्ट डील। क्या सर्च करना है? शिफ्ट डील, और इसको कर देना है X, purchase free deal shift in purchase deal को एक्स कर देना है। एंटर एंटर करके स्केप करके सेव कर लेंगे। अब दोबारा से यदि आप जो है बिल बनाएंगे, अब दोबारा से बिल बनाएंगे, सेव करेंगे तो वो विंडो आपको नहीं मिली, नहीं मिली। अब लो सर यहाँ पर आते हैं सर, राउंड ऑफ की बात आ गई सर, छः हजार तीन रुपये बीस पैसे हो गए। मैं कहता हूँ बीस पैसे तो राउंड ऑफ में जाने चाहिए, है ना। उसके लिए आपको क्या करना है, कंट्रोल रूम के अंदर जाना है और राउंड ऑफ सर्च करना है। क्या सर्च करना है? राउंड ऑफ। और राउंड ऑफ में थर्ड वाली विंडो है ना, ऑटो, अपर, लोअर, मैनुअल, है ना, इसको ऑल कर देना है और स्केप स्केप करके यस कर देना है सर। तो सर अभी यदि आप बिल को सेव करेंगे तो ये राउंड अप कर लेगा सर। कर लिया, एंटर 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 करना है। यहाँ पर लैंडिंग कॉस्ट मान लीजिए छः हज़ार तीन रुपये के अलावा, मान लीजिए छः हज़ार तीन रुपये के अलावा आपका कोई लैंडिंग कॉस्ट पड़ता है, जैसे कि आपका छः हज़ार रुपये का प्रोडक्ट रिसीव करने में आपको सौ रुपये या दो सौ रुपये भाड़ा आपके लगे, तो आपके साठ रुपये जो प्रोडक्ट की कॉस्टिंग हुई थी यहाँ पर, उसी में तो ऐड करने हैं, नेट आपकी बढ़ गई ये वाली साठ रुपये तीन पैसे, है ना। तो आपको क्या करना है कि वो पार्टी को भी नहीं देना है, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर जो है ना लैंड कॉस्ट डाल देना है।
ठीक है। अभी लीजिए सर एक चीज़ और यहाँ पर, ये बिल कैश आया कि क्रेडिट आया ये नहीं पूछ रहा है, तो अपने को क्या करना है, दोबारा से मैं बिल चढ़ाने को बताऊंगा। मास्टर में जाना है, कंट्रोल मार्क सेटअप और कंट्रोल रूम में सर्च करना है स्प्लिट। क्या सर्च करना है, स्प्लिट सर्च करना है। स्प्लिट सर्च करेंगे, ये फर्स्ट वाला ऑप्शन आएगा, इसको पी कर देंगे और इसको सेकंड वाले को बी कर देंगे सर। फर्स्ट वाले को पी कर देंगे, सेकंड वाले को बी कर देंगे। ओके, सेकंड वाले को बी कर दिया, स्केप करा, स्केप करा, यस करा। लो सर, अभी आप या शॉर्टकट अगर आपका सिल्वर या गोल्ड एडिशन है तो आप परचेज बिल यहाँ से फिट कर लेंगे, या तो आप ट्रांजेक्शन के अंदर परचेज बिल से यहाँ से फिट करेंगे। दोबारा से मैं परचेज बिल फिट करा रहा हूँ। ये जो होता है हमारी रिसीविंग और एंट्री डेट होती है। मान लीजिए आज के डेट में मैं एंट्री कर रहा हूँ, अभी यहाँ पर आपसे पार्टी दिखा रहा है, मैंने एक रामा फार्मा नाम की एक पार्टी बना रखी है, ठीक है। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो लाइव पब्लिक चैट में आप करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, हम ले लेते हैं रामा फार्मा को। रामा फार्मा को लेने के बाद से यहाँ पर इनवॉइस नंबर डालेंगे, जो इनवॉइस नंबर होगा, ठीक है। ये हमारा इनवॉइस डेट होता है, इनवॉइस डेट सेलेक्ट कर। अब लो सर, ये वाली विंडो नहीं आ रही थी क्रेडिट कैश की, ठीक है। ये वाली विंडो मैंने ओपन कर दी स्प्लिट के माध्यम से। मैं कंट्रोल रूम में गया, वहां पर स्प्लिट सर्च करा और दो ऑप्शन को मैंने पी और बी कर दिया। अब लो सर, ये क्रेडिट में आ रही है। एंटर करा, मैंने मोनोसेप लिया, जो बैच है बैच डाल दी, एक्सपायरी डाल दी, एमआरपी कैसे नीचे लानी है वो मैंने बता ही दिया आपको, एमआरपी मैं डाल देता हूँ, ठीक है। ये मैं क्वांटिटी ले लेता हूँ, डील डिस्काउंट अगर डालनी है तो यहाँ डाल देंगे, है ना। डील यहाँ पर मैंने डाल दिया और ये सेल डिस्काउंट सोलह परसेंट है, मैं कहता हूँ दस परसेंट मार्केट में मुझे दे देना है सर, ठीक है। मेरे को छह परसेंट ही रखना है, है ना। तो ये आपकी नेट लैंडिंग कितनी हो गई है, पचपन रुपये उनसठ पैसे की, ठीक है। और ये आपका रेट ए का मतलब होता है ट्रेड रेट। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो लाइव चैट में लिख दीजिएगा, ठीक है। मैं इमीडिएट आपको फार्मा का भी करा रहा हूँ, तो फार्मा का ए टू जेड आपको मैं यहाँ पर आंसर दे दूंगा, ठीक है। अभी इसको सेव करना है तो मैंने राउंड अप बताया, टैब करना है, एंटर एंटर करना है, ये राउंड अप वैल्यू कैलकुलेट कर लिया। ये आती है, नीचे आ जाता है लैंडिंग कॉस्ट के ऊपर। लैंड कॉस्ट में क्या होता है कि हमारा अगर पचपन सौ उनसठ रुपए के अलावा हमारा कोई भी एडिशनल एक्सपेंस हुआ जो हम पार्टी को हमें नहीं देना है, अनलोडिंग लोडिंग जो भी एक्सपेंस हो गया, हम चाहते हैं कि जो हमारी लैंडिंग पड़ रही है प्रोडक्ट की ना नेट, उसमें दो पैसे चार पैसे दस पैसे बीस पैसे जो भी हो वो मेरा बढ़ के मुझे दिखे कि अपनी मैं मार्जिन कैलकुलेट करके आगे दूं, ना कि मैं लॉस में दूं। ओके, चलिए, तो मैं इसको रिसीविंग के लिए सौ रुपये मेरा जो है लैंड कॉस्ट में चला गया। अब ये एंटर एंटर कर देंगे, पार्टी का लेजर बैलेंस पोस्ट हो गया। अब देखिए सर, ये ड्यू कितने दिन के लिए, कितने दिन में मैं पेमेंट देना चाहता हूँ, है ना, तो वो आउटस्टैंडिंग में चला जाएगा आपके, आपको दिखेगा कि आपको सप्लायर का पेमेंट देने का टाइम आ गया है सर, है ना। तो ये विंडो के अंदर आप मान लीजिए दस दिन या पंद्रह दिन का ड्यू लेना चाहते हैं इनसे, तो वो डाल देंगे, तो वो उसके बाद से ड्यू में जाएगा, ठीक है। यहाँ पर ई वे बिल नंबर अगर आप डिटेल हो गया, ये सारी चीजें आप जो है एंटर एंटर करके कर सकते हैं।
अब लो सर, अब हमने ये परचेज बिल चढ़ा लिया। अभी हमको कुछ उसमें बैच हमने गलत भर दिया था, ठीक है। तो अपने को परचेज मॉडिफाई करना है तो दो ऑप्शन होता है, बेसिक एडिशन के अंदर शॉर्टकट बटन यूज कर सकते हैं या सिल्वर के, सॉरी सॉरी सर बेसिक के बेसिक एडिशन के अंदर आप ऊपर से जाकर यूज कर सकते हैं ट्रांजेक्शन विंडो के अंदर से, और सिल्वर के अंदर से या गोल्ड के अंदर से आपको शॉर्टकट बटन मिल जाता है। तो हम लोग चलते हैं ट्रांजेक्शन के अंदर, परचेज मॉडि परचेज में मॉडिफाई बिल, ठीक है। और मैं यहाँ पे शॉर्टकट भी बना रखा हूँ अपने सिस्टम में मॉडिफाई बिल का। चलिए सर, तो यहाँ पर परचेज मॉडिफाई को हम लोग ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर यदि हमारे पास परचेज का एंट्री नंबर, बिल नंबर पता है, हम डायरेक्ट बिल नंबर डाल के सर्च करना चाहते हैं तो यहाँ पर डालेंगे। अदरवाइज यहाँ पर कस्टम है, कस्टम मतलब एक डेट पूछ रहा है, डेट रेंज पूछ रहा है कि आपको कितने से कितने तारीख के बीच के बिल्स देखने हैं। मैंने बोल दिया A, A for all time. अगर आपको चाहिए कि पर्टिकुलर पार्टी का चाहिए, आपको फिल्टर करना है, किसी सिंगल पार्टी के ही सारे बिल्स देखने हैं, मैंने बोला नहीं सारे दिखा दो आप, ठीक है। एंटर एंटर करेंगे, ये बिल आ गया सर, ठीक है। अब इसको मॉडिफाई करना है तो एंटर करेंगे और मॉडिफाई विंडो है सर, ठीक है। इसको मॉडिफाई करनी है तो यहाँ से आपको मॉडिफाई मिल जाएगा, ठीक है। एंटर एंटर करके जो भी करेक्शन करने हैं, मान लीजिए बैच नंबर में ना मेरे से कुछ छूट गया था, बाकी सब सेम था, मैंने यहाँ पर चेंज कर दिया बैच नंबर जो है। फिर से मैं इसको सेव कर दूंगा, सेम टैब कंट्रोल डब्ल्यू या फिर एंड से, ठीक है सर। तो ये आपका होगा परचेज अल्टरनेशन यानी परचेज मॉडिफाई, ठीक है। चलिए इसके बाद से हम चलेंगे, ये हमारा परचेज हो गया, कंट्रोल रूम के बेसिक सेटअप्स हो गए, परचेज तक हमने क्लियर कर लिया है ना। अब हम चलते हैं सेल की तरफ, ठीक है। परचेज हो गया, परचेज मॉडिफाई हो गया। अब हम चलते हैं सेल की तरफ। सेल के लिए अपने को जाना है ट्रांजेक्शन, सेल और बिल। ये पूरा होलसेल का सेटअप चल रहा है, रिटेल का नहीं चल रहा है। ये होलसेल का सेटअप चल रहा है, रिटेल का नहीं चल रहा है। चलिए इसके लिए हम लोग सेल बिल में जाते हैं, ठीक है। ट्रांजैक्शन, ट्रांजैक्शन में सेल बिल एंटर करते हैं। ये पूछता है पार्टी, सब पार्टी बताओ किसको बिल देना है आपको, है ना। तो मैंने एक लेजर बनाया है शिव फार्मा का, अगर आपको नया बनाना है तो एफ टू की और एंटर प्रेस करेंगे, ठीक है। मैं यहाँ पर ले लेता हूँ शिव फार्मा।
ये पूछ रहा है सर क्रेडिट देना है कैश देना है सर? मैंने बोला ना सर ऐसा करो आप जो है क्रेडिट ही ले जाओ सर, ठीक है। अब लो सर इसमें क्या होता है आपके में अगर एम आर वाइज आपको बिलिंग करनी है, है ना, तो यहाँ पर एम आर विंडो ओपन करनी है, ठीक है। और ये शिव फार्मा है, इनका लेजर तो मैंने बना दिया है, लेकिन इनको एरिया डिफाइन नहीं करा है कि लेजर के अंदर एरिया डिफाइन कैसे करते हैं। चलिए इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करते हैं हम, है ना। तो एरिया बनाने के लिए अपने को पहले कंट्रोल रूम में जाना होता है, कुछ भी ऑन करना है तो कंट्रोल रूम में ही जाना है। और ऐसी ट्रेनिंग आपको नहीं मिलेगी, जो सॉफ्टवेयर तो इंस्टॉल हो जाता है लेकिन कंट्रोल रूम की ट्रेनिंग आपको नहीं होती है, है ना। तो ये डायरेक्ट आपको कंट्रोल रूम की ट्रेनिंग हो रही है। कंट्रोल रूम में जाने के बाद से आपको सर्च करना होता है area, A R I A, area, और ये वाली विंडो को ना यस कर देना होता है, ठीक है। स्केप स्केप यस, और ये फाइल मेंटेनेंस बोलेगा, आपको फाइल मेंटेनेंस चला देनी है। चलिए सर आगे बढ़ते हैं, हम लोग लेजर मॉडिफाई कैसे करेंगे उसके बाद सेल्स सीखेंगे, ठीक है। तो इसके लिए अपने को लेजर अकाउंट में जाना होता है और मैं यहाँ पर सी ले लेता हूँ, यहीं पर डायरेक्ट एफ थ्री कर देंगे, या बुक्स के अंदर जाएंगे, ऑल लेजर में जाएंगे, पार्टी सर्च करेंगे और F three, F N F three laptop use होता है जिसमें फंक्शन की काम नहीं करता है। कीबोर्ड अगर आपका है तो एफ थ्री डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। एफ थ्री करेंगे, लेजर डिटेल के अंदर जाएंगे और देख पाएंगे आपको दिख रहा है मॉडिफाई, मॉडिफाई में जाएंगे, है ना। एंटर एंटर करते हुए सारी डिटेल्स तो हम लोग फिल कर ही दिए थे। आगे आते हैं और यहाँ हम लोग एम आर भी सेट कर सकते हैं, डिलीवरी मैन भी, वो आगे सीखेंगे, है ना। अभी सीखते हैं एरिया सर, ठीक है। इसको खोलने के लिए कोई भी यस नो वाले फील्ड को खोलने के लिए आपको अप डाउन की यूज करना है, अप एंड डाउन की यूज करना है आपको। तो ये खुल गया। अभी देखिए सर आपको इंडिकेशन ये वाली प-, पटरी पे मिलती है, ये जो लिखा हुआ है F two for new, F three for modified, del for delete, question mark for search. तो मैं करता हूँ यहाँ पर एफ टू की, ठीक है, और मैं एरिया बना देता हूँ यहाँ पर, मैं बना देता हूँ देवरिया कसिया, एफ टू से बना रहा हूँ मैं, सलेमपुर, गोरखपुर, पडरौना, रुद्रपुर, आटा, मैं कुछ मैक्सिमम थोड़ा बना देता हूँ, है ना, फाजिल नगर, तमकुही रोड, ठीक है सर, इतना मैंने एरिया बना दिया। अब ये जो शिव फार्मा है ना, वो देवरिया का पार्टी है, तो मेरे को क्या करना है, यहाँ पर देवरिया सेलेक्ट कर लेनी है। सिंपल सर, इसमें रूट भी डिफाइन कर सकते हैं उसको, एरिया को भी फिल्टर करने के लिए, तो वो आगे सीखेंगे। अब ये पार्टी हमारी देवरिया में चली गई सर। एक और लेजर बनाते हैं हम, है ना, वो हम सेल विंडो से लेजर बना के आपको दिखाते हैं। तो सेल के लिए ट्रांजेक्शन में जाना है, सेल में बिल में जाना है, है ना, आ, या फिर आप शॉर्टकट की भी यूज कर सकते हैं, दोनों ऑप्शन है। या आप ऑल्ट प्लस एन भी यूज कर सकते हैं, ऑल्ट एन भी यूज कर सकते हैं। ऑल्ट एन एफ टू से भी होता है, बट आप ऑल्ट एन यूज कर सकते हैं। ट्रांजेक्शन में गए, सेल बिल में गए, एंटर करा। अब मैं यहाँ पर शिव फार्मा को एक बिल बनाता हूँ, है ना, शिव फार्मा लिया। अब ये बोला सर क्रेडिट देना है कैश देना है, मैंने बोला सर ऐसा करो अपना क्रेडिट ही दे दो सर, और कैश देना तो यहाँ पर सी कर देना आपको, ठीक है। अब ये पूछ रहा है सर कोई एम आर भी है क्या, मैंने बोला नहीं एम आर नहीं, एम आर कंसेप्ट हम आगे सीखेंगे, है ना। अभी एंटर करा, एंटर करने के बाद से लो सर एक ये एंटर मेरा एक्स्ट्रा ले रहा है, मैं चाहता हूँ कि ये एंटर ना ले, क्या ये एंटर प्रोडक्ट के नीचे जो ब्लैक पट्टी, फिर मेरा प्रोडक्ट लिस्ट आ रहा है, मैं चाहता हूँ कि ये एंटर ना आए, तो अपने को क्या करना है, अगेन कंट्रोल रूम में जाना है और वर्किंग स्टाइल सर्च करना है। क्या करना है, वर्किंग स्टाइल सर्च करना है। वर्किंग स्टाइल सर्च करेंगे सर, और यहाँ पर एन जो लिखा हुआ है ना इसको वाई कर देंगे। आइटम वर्किंग स्टाइल सर्च करेंगे या वर्किंग स्टाइल सर्च करेंगे और एन को कर देंगे ओपन आइटम लिस्ट डायरेक्टली। फिर से हमारा वही प्रोसेस होगा, एंटर एंटर करा, एस्केप करा, यस करा। लो सर अभी लो, अभी क्या है ना, अभी हम जाते हैं बैक जा रहे हैं, ट्रांजेक्शन के अंदर गया, बिल में गया, एंटर करा, पार्टी ली, एंटर करा, एमआर नहीं लिया, और यहाँ पर डायरेक्ट आप प्रोडक्ट का नाम डालो सर, कोई बीच में होल्डिंग नहीं, ओके। अब एंटर करा, अब मेरे पास दो बैचेस दिखा रहे हैं, क्या दो बैचेस दिखा रहे हैं, ठीक है। एक मैं राम फार्मा से लिया था और एक ओपनिंग फीडिंग करा था। अब लो सर यहाँ पर अपने को दिख रहा है कि पैंसठ रुपये अपने परचेज है, छप्पन उनसठ रुपये हमारी लैंडिंग हो गई है ना, मार्जिन हो गया, डील हो गया, डिस्काउंट हो गया, और किस पार्टी से कितना दिन पहले हमने परचेज करा था, ठीक है। अब मैंने एंटर करा सर, लेकिन अब मुझे यहाँ दिख नहीं रहा कि मेरे को डील क्या आई है, डिस्काउंट क्या आया है, ठीक है। तो अभी क्या करूँगा मैं, कंट्रोल रूम में जाऊँगा, सॉरी कंट्रोल रूम में जाऊँगा। कंट्रोल रूम में जाने के लिए कंट्रोल के साथ जे फिर यू आई करके छोड़ देंगे, ठीक है। और यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ सो मार्जिन, क्या सर्च करना है मेरे को, सो मार्जिन।
और हम आ जाते हैं यहाँ पर। मैंने बोला ना कि ऐसा करो, ये पूछ रहा है margin shows bill bill wise या फिर परसेंटेज और पैसे में या फिर केवल परसेंटेज में। मैंने बोला दोनों शो करा दो सर। ये बोला है कि मार्जिन शो करना है, टैब बटन दबाने पे शो करना है। मैंने बोला नहीं सर, हर बार दिखाते रहो, ठीक है। अब ये पूछ रहा है क्या शो कराना है, मैंने बोला यहाँ पर परचेज रेट, डील और डिस्काउंट मेरे को दिखनी चाहिए, ठीक है। एंटर एंटर करा। अब देखिए सर, मैं इतना ही सेव करके आपको कुछ दिखाना चाह रहा हूँ। अभी लीजिए, मैं बैच के अंदर गया, अब लीजिए मेरे को यहाँ पर छोटा छोटा दिख रहा है, बहुत छोटा छोटा दिख रहा है ना ये नीचे, ठीक है। पैंसठ रुपये हमारी ट्रेड है, दस परसेंट के दस एक की डील आई है, सोलह परसेंट डिस्काउंट है। मैं चाहता हूँ बड़ा आ जाए सर, तो फिर से मैं कंट्रोल रूम में गया और मैं यहाँ पर सो मार्जिन करूँगा। क्या करूँगा, सो मार्जिन करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर एक ऑप्शन है ये वाली एच, इसको मैंने कर दिया हाईलाइट करने के लिए, ठीक है। अब देखिए सर अभी क्या कर रहा है, अभी देखिए आया तो ये ठीक है, ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये नीचे ना आके ना ये प्रोडक्ट वाली ये वाली लाइन यहाँ पर आ जाए, ठीक है। तो इसके लिए मुझे फिर से कंट्रोल रूम में जाना है, यहाँ पर सो मार्जिन करनी है और ये वाली लाइन जो है यहाँ अट्ठारह कर देता हूँ और ये पच्चीस कर देता हूँ सर। देखिए इसका फ़र्क क्या होता है, ठीक है। ये लिया मैंने, ये लो सर, ये आ गया पैंसठ, दस एक की डील आई है, है ना, और सोलह परसेंट डिस्काउंट आया है सर, ठीक है, वो आप देख लेंगे। अब मैं यहाँ पर ना दस क्वांटिटी कर रहा हूँ, डील मैं डिफॉल्ट वहाँ सेट कर रखा था, इसके लिए पिक करा, डिस्काउंट हटा दिया था, ठीक है। अब मैं यहाँ पर डील हटाना चाहूँ तो हटा दूंगा, अगर डील आप देना चाहे तो दे सकते हैं। मैंने बोला ले लो सर, ठीक है। अब ले देखो सर अभी क्या हुआ, मैंने ये प्रोडक्ट तो लिया, ठीक है, लेकिन डिस्काउंट पे मेरा कर्सर नहीं गया। मैं एक एंटर किया, अभी जाएगा, डिस्काउंट पे नहीं गया। मैं दोबारा दिखा रहा हूँ सर, ठीक है। मैं सेल बिल पे जा रहा हूँ, एंटर एंटर किया, प्रोडक्ट तो ले लिया, मैं क्वांटिटी भी ले लिया, एंटर करूंगा, एंटर करते नीचे आ गया सर। अब ये समस्या आ गई, मैं डिस्काउंट दूँ तो दूँ कैसे, है ना। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगेन कंट्रोल रूम में जाना है और सर्च करना है वेट। क्या सर्च करना है, वेट। वेट सर्च करिए, एक्सेप्ट करिए, और ये थ्री है ना, in billing wait on one for all. मैंने बोला ऑल, सब जगह रोक दो सर आप बिलिंग के टाइम पे, क्योंकि ये मेरा होलसेल है, ठीक है सर। चलिए सर, एस्केप एस्केप यस। अब लो सर, अब मैं सेलेक्ट करूंगा, लो सर ये रुक गया। अब देखिए एक ही प्रोडक्ट एक ही बैच दो बार मैंने करा, अब मेरे को रोका नहीं। हो सकता है कि एक पार्टी ने मुझे ऑर्डर दे दिया है आइटम का और मैं आगे ऑर्डर नोट कर रहा हूँ, वही आइटम रिपीट हो गया सर, है ना। तो इसके लिए अपने को कंट्रोल रूम में फिर से जाना है और यहाँ पर सर्च करना है रिपीट, रिपीट सर्च करेंगे। अब देखिए ये ऑप्शन है sir, indicate item repeat in bill. Ask करा देता हूँ सर मैं, इंडिकेट करेगा या वेट करा देता हूँ सर। पहले वेट करा के आपको दिखाता हूँ, इंडिकेशन कराता हूँ मैं, इंडिकेट कराता हूँ। मैं दोबारा से चलता हूँ, बिल बनाता हूँ, सेम आइटम लिया, ऊपर देखिए सर डेट के पास मैं आपको इंडिकेशन दे रहा है आइटम रिपीटेड, लेकिन कुछ मैं नहीं देख पाऊंगा क्योंकि ऑर्डर फास्ट मोड में ले रहा हूँ, तो ये मेरे लिए काम का नहीं है सर, ठीक है। ये लॉग आउट हो गया था, ये मेरे काम का नहीं है। तो मैं फिर से कंट्रोल रूम में जाता हूँ, कंट्रोल रूम में जाने के बाद से मैं फिर से सर्च करता हूँ रिपीट, रिपीट सर्च किया मैंने, और यहाँ पर जो है मैं आई की जगह वाई कर देता हूँ सर, ठीक है। अब लो सर, अभी क्या कराएगा, सेम आइटम किया, नहीं जाने देगा सर, लेकिन वो आ, मैं यहाँ कंफ्यूज हो जाऊंगा कि आखिर में हो क्या रहा है, तो मैं देख सकता हूँ आराम से, ठीक है। अभी सर ये भी नहीं चाहिए सर, इससे अच्छा मेरे लिए ये होगा R E P E A T, repeat accept, मेरे लिए ए होगा सर। ये लीजिए सर, ये लो सर, ये यहीं पर रोक दिया है ना, तो ये आपको करके डालना है उसके अंदर Pharma Wholesale में आपको रिपीट करना है, रिपीट में ना ए करना है, आपको आस्क कराना है, पूछना है कि भाई आपने आइटम दे दिया और बढ़ाना है क्या इसमें क्वांटिटी, आपने बोला यस, तब जाके ये बैच देगा सर, है ना, अदरवाइज नहीं देगा, ठीक है। अब लो सर इसमें एक ऑप्शन और चाहिए, बहुत सी पार्टियां होती है कहते हैं मेरे को नेट रेट से मतलब है सर, डील डिस्काउंट मेरे को समझ में नहीं आता इनको देना या बेचना मुझे नहीं आता है, मैं चाहता हूँ कि मेरे को नेट रेट लगाने का ऑप्शन मिल जाए, है ना। तो इसके लिए आपको अगेन कंट्रोल रूम में जाना है और सर्च करना है आस्क नेट। क्या सर्च करना है, ask net. Okay, ask net किया आपने। अब ये ऑप्शन आ रहा है यहाँ पर सेकंड वाली लाइन में आस्क नेट वाई ऑलवेज। मैंने बोला हर बार नहीं पूछना है भाई, केवल मेरे को सेल में पूछना है, है ना। एन कर देंगे तो स्टार की प्रेस करके हम कर सकते हैं, है ना। तो अभी मैंने क्या किया यहाँ पर, यहाँ पर कर दिया है कि आप पूछो, लेकिन कब, सेल के टाइम पे केवल पूछो, ठीक है। ये ऑप्शन को हमें एन कर देना होता है, एक्स कर देना होता है, क्योंकि कई लाइन से विंडो आ जाती है सर। अभी रहने देता हूं मैं आपको, अभी नेट ऑन कर दिया, स्केप किया, यस किया, ठीक है। अब दोबारा मैं जाता हूँ सेल बिल के अंदर, ठीक है, और यहाँ पर जो है मैं एंटर करूंगा तो मेरे से देखिए सर इतनी लंबी विंडो लिस्ट आ रही है सर। लो सर, ये मैं क्या क्या भरूंगा, कितना एंटर करूंगा। मैं चाहता हूं ना सर कि ये कम हो जाए, ये कम हो जाए, ओके। चलिए, तो इसके लिए अपने को अगेन कंट्रोल रूम में जाना है और आस्क नेट सर्च करना है, ठीक है। आशा करता हूं आप लोग को पूरा समझ में आ रहा होगा। इसको एन करना है, इसको एक्स करना है, ठीक है, और इसको भी एन कर देना है, एन कर देना है, ठीक है, एन कर देना है। लो सर अभी देखो, अभी एक ये रिपीट कर रहा हूं मैं, कोई नहीं, ये एक ही विंडो आ रही है सर अपने पास। मैं बैक जाता हूँ, दोबारा सेल में जाता हूँ, एंटर किया, एंटर किया, शिव फार्मा लिया, क्रेडिट दिया, ठीक है सर, ये बैच लिया, ठीक है, ये मेरे को नेट लगानी इनको सत्तर रुपये का, ठीक है। लो सर सात सौ सत्तर रुपये हो गए दस पीस का, ठीक है।
अब इसको सेव करनी है सर, है ना, इसको सेव करना है तो आपको टैब कंट्रोल डब्लू या फिर एंड की प्रेस करना है। मैं ना यहाँ पर कंट्रोल डब्लू ही कर देता हूँ सर। लो सर सेव हो गया सर। अगर इसका आप प्रिंटर निकालना है तो एंटर करेंगे, प्रिंट हो जाएगा सर। एफ करेंगे ऑन स्क्रीन आएगा सर। अगले स्टेप में हम सीखेंगे बिल फॉर्मेट का, ठीक है ना। तो बिल फॉर्मेट के लिए तैयार रहिएगा, ठीक है। तो अभी हमने क्या क्या सीखा वो समझ लीजिए। Marg Software डाउनलोड करना सीखा, इसके अंदर जो है क्या कहते हैं कि कंपनी क्रिएट करी Pharma Wholesale की, Pharma Wholesale के बेसिक सेटअप किए, परचेज बिल सीखे, परचेज मॉडिफाई सीखे, लेजर सीखे, रूट एरिया ऐड करना सीखे और सेल सीखा आपने। अब एक चीज और समझ लेते हैं, ठीक है। इसमें क्या सीख लेते हैं हम जो है ना, सेल को मॉडिफाई कैसे करनी है, ठीक है। ये तो मैंने विंडो यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ ट्रांजैक्शन में जाता हूँ, सेल में जाता हूँ, मॉडिफाई बिल में जाता हूँ। शॉर्टकट की ऑल्ट प्लस एम होता है। क्या होता है? ऑल्ट प्लस एम होता है। एंटर करेंगे, ये सेम प्रोसेस जैसे हम परचेज में करते थे। कुछ भी लगभग देखिए सेल और परचेज का फॉर्मूला और मेथड एक ही जैसा होता है, बस वो लेना है ये देना है, है ना, ठीक है। यहाँ पर ऑल टाइम कर दूंगा, सारे बिल आ जाएंगे। इसको मॉडिफाई करके मैं ग्यारह पे क्या करता हूँ ना, इसको पार्टी बोले कि नहीं सर ऐसा है ना, मेरे को ना बीस पीस कर दीजिए, ठीक है। और बीस पीस मैंने चौदह सौ रुपये के हिसाब से कर दिया, सत्तर रुपये नेट लगाया था, ठीक है। तो ये डिफरेंट अमाउंट अपने को यहाँ शो कर रही है छः सौ तीस रुपये, ठीक है। तो आशा करता हूँ इतना सीख गए होंगे आप लोग फर्स्ट स्टेप में। आगे के लिए फिर से आएंगे, लाइव आएंगे। इस वीडियो को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, ठीक है। आपकी लाइक और सपोर्ट के ही दम पे ये वीडियोस बन रहे हैं आपके सीखने के लिए। तो आप सीखिए, आप लाइव पे आइए, लाइव पे अपनी क्वेरीज रखिए सर, है ना, वो क्वेरी का सोल्यूशन मिलेगा। लाइव पे चैट पे आइए, सारी चीज़ें बताइए, आप हमें कमेंट करिए, है ना, कमेंट में पूछ सकते हैं आप, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियोस को शेयर करिए, आपको इसी तरह के वीडियो मिलते रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, शुक्रिया, thank you.